सब्सक्राइब करें हमारे चैनल टेक्निकल मंसूरी को और बेल आइकन पर क्लिक करके बेल आइकन को ऑन कर दे ताकि आने वाली लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। हेलो दोस्तों, कैसे आप? हमारे चैनल टेक्निकल मंसूरी में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप जानेंगे कि कैसे किसी की भी कॉल अपने मोबाइल पे कैसे सुने, चाहे कीपैड फ़ोन हो चाहे एंड्रॉयड फ़ोन हो, आप सभी की कॉल अपने मोबाइल पे सुन सकते हैं बड़ी आसानी के साथ। ये आज सब आपको बताने वाले हैं हमारे चैनल पर Technology Aaj Kal, जिनका यूट्यूब पर एक चैनल है, वो बहुत अच्छी वीडियो बनाते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको उनकी वीडियो अच्छी लगे, पहले आप वीडियो देख लीजिए, तो उनके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। मैं उनके चैनल का लिंक आपको अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां जाकर चेक कर सकते हैं। और दोस्तों, अब आप उनसे ही जानिए कि कैसे किसी की कॉल अपने मोबाइल पर कैसे सुने। तो आइए दोस्तों देखिए।
हेलो फ्रेंड, Technology Aaj Kal में आप सभी लोगों का तहे दिल से स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि आप किस तरीके से किसी के भी कॉल को या फॉरवर्ड कर सकते हैं। आप अपने नंबर पर तुरंत ही फॉरवर्ड कर सकते हैं। और दोस्तों, उनके मोबाइल पे भी आपको कॉल को फॉरवर्ड करना चाहते हैं तो बहुत ही आसानी से आपके मोबाइल पे भी वो फ़ोन आएगा और उनके मोबाइल पे भी फ़ोन आएगा। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि आपने पहले कुछ वीडियो को देखा होगा कि आप अगर कॉल फॉरवर्डिंग को अगर आप लगाते हैं तो कॉल सिर्फ उनके मोबाइल पे जाएगा जिनके मोबाइल पे आपने कॉल फॉरवर्डिंग को लगाया हुआ है। लेकिन आज मैं आपको बताऊंगा कि दोनों नंबर पे कॉल किस तरीके से आए, आपके नंबर पे भी आए और जिनके मोबाइल पे आपने कॉल फॉरवर्डिंग को लगाया है उनके मोबाइल पे भी कॉल आएगा। इसके लिए कुछ कंडीशन है, तो इसे आपको समझना बहुत ही ज़रूरी है। तो दोस्तों, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और बहुत ही शुक्रगुजार हूँ मैं यहाँ पर टेक्निकल मंसूरी जी का, जिन्होंने हमारे वीडियो को अपने चैनल पर अपलोड किया है। तो आपको अगर हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो डिस्क्रिप्शन में मेरे चैनल का लिंक दिया हुआ है, तो वहां से जाके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब। तो आपको क्या करना होगा, जिनके मोबाइल से आपको कॉल रिकॉर्डिंग को सुनना है तो उनके मोबाइल को आपको अपने हाथ में दो मिनट के लिए लेना पड़ेगा। उसके बाद में आपको उनका फ़ोन एंड्रॉयड हो या सिंपल फ़ोन हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। मोबाइल लेने के बाद में आपको क्या करना है, आपको उनके डायल पैड में चले जाना है और डायल पैड में आने के बाद में आपको यहाँ पर नंबर डायल करना है स्टार स्टार। दोस्तों, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि आपने पहले जो यूज़ किया होगा वहाँ पर आपने एक बार स्टार को यूज़ किया होगा, लेकिन यहाँ पर आपको दो बार स्टार को लगाना है और यहाँ पर आपको फिर टाइप करना है सिक्स वन। अब इसके बाद में आपको फिर स्टार लगा देना है और यहाँ पर आपको अपने नंबर को लगा देना है। तो जिस नंबर से आपको कॉल रिकॉर्डिंग को सुनना है वहाँ पर आपको अपना नंबर डाल दीजिए। यहाँ पर मैं अपने नंबर को डाल देता हूँ।
और डालने के बाद में मैं आपको अभी बताऊंगा कि किस तरीके से आपको इसे सेटिंग करना है और इसके बाद में आपको हैच लगाना है और हैच लगाने के बाद में आपको यहाँ पर डायल कर देना है। अब डायल करने के बाद में यहाँ पर जो कॉल है वो सर्विस है वो एक्टिव हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो call forwarding and reply registration was successful. यहाँ पर मैं यहाँ पर आपको चेक करके दिखा देता हूँ कि आपका नंबर एक्टिवेट हुआ है कि नहीं हुआ है। तो इसके लिए आपको चेक करने के लिए आपको लिखना होगा स्टार एच सिक्स वन और हैच लगा देना है। ये जो है ये कोड चेक करने के लिए है, ये कोड भी आप ध्यान रखिएगा। आप इसे डायल कर दीजिए। जैसे ही आप डायल करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये आ चुका है। इसका जो कंडीशन है वो मैं आपको बता देता हूँ। जिनके उनके फ़ोन में कोई भी कॉल करेगा तो उसकी कंडीशन ये है कि 30 सेकंड तक वो अपने फ़ोन को उठाए ना। अगर वो 30 सेकंड से पहले अपने फ़ोन को उठा लेते हैं तो आपको फ़ोन नहीं आएगा और 30 सेकंड के बाद में अगर वो फ़ोन उठाएंगे तो आपको भी फ़ोन आ जाएगा और उनके फ़ोन में भी फ़ोन आ जाएगा और आपके मोबाइल में भी फ़ोन आ जाएगा। अगर वो 30 सेकंड से पहले फ़ोन उठा लेते हैं तो आपके मोबाइल में फ़ोन नहीं आएगा और अगर 30 सेकंड के बाद में वो फ़ोन उठाते हैं तो आपके मोबाइल में भी फ़ोन आ जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप तुरंत किसी के भी फ़ोन को आप कॉल फॉरवर्ड करके सुन सकते हैं। अब इसके बाद में आपको क्या करना है कि अगर आपको इसे चेक करने के बाद में इसे चाहें तो आप भी रिसीव कर सकते हैं, वो भी रिसीव कर सकते हैं। इसी तरीके से आप दोनों फ़ोन को आप सुन सकते हैं। अब इस सर्विस को आपको कैंसिल कैसे करना है, तो इसको कैंसिल करने के लिए आपको कुछ कोड को यूज़ करना होगा। तो यहाँ पर आपको डबल हैच लगा देना है और सिक्स वन लगा देना है। उसके बाद में आपको हच लगा देना है लगा देना है और फिर डायल कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे कुछ ही टाइम पे ये डीएक्टिवेट हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि वह सक्सेसफुल यानी ये सर्विस बंद हो चुका है। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको इस वीडियो से फ़ायदा होगा। तो यूट्यूब में लाइक का बटन ज़रूर दबाएं। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नए वीडियो की नोटिफिकेशन और सूचना को आप लगातार पा सकते हैं। Technology Aaj Kal देखते रहिए, सीखते रहिए। Thank you, धन्यवाद।